कंगना रुनौत ने दिती अपनी पहली स्पीच, ते पहली स्पीच ते दोरानी हंगा महों लगा वेलो त्यों उन्होंनों कहना पे आया कि एना दी मेडन स्पीच है जरा शान्त हो जाओ तो नुदास देए कि कंगना रुनौत मंडी तो MP बढ़ी है ते जरा तुसी संसत देविश दिती गई उना दी पहली स्पीच भी सुन लो मैं एक नई सांसद हूँ मगर मुझे इस बात का अभास है कि ये जो अठार्मी लोकसभा है ये कोई सामान्य लोकसभा नहीं है इस लोकसभा का जो चुनाव हुआ है उसमें हमारे जो शीष नेतित्तों हैं हमारे मान्य परधान मंतरी श्री नरेंदर मोधी जी ने लगातार तीसरी बार परधान मंतरी बनकर पिछले साथ सालों का जो रिकॉर्ड तोड़ा है उसके लिए हम सब उन्हें जो है वो हातिक बधाई देते हैं साथ ही बधाई के पातर हैं हम सब भाते जनता पार्टी के लोग जिनें ये सौभागय प्राप्त हुआ और मैं ये भी मानती हूँ के हमारे भात वर्ष की जनता जिनोंने एक स्थिर, सहज और सफल सरकार को चु जो ना है वो भी बधाई के पातर है महोदे जी हम सब जानते हैं कि आज से दस साल पहले हमारे देश की अर्थवेवस्था का क्या हाल था आज से दस साल पहले हमारी संघर्ष सील जो एक चर्मराती और एक लड़कराती अर्थवेवस्था जो कहीं 11 वार में नंबर पर थी और सारा देश जो है उसको लेकर चिंतित रहता था पिछले 10 सालों में वो अर्थवेवस्था 11 में से 5 में नंबर पर आई है और बहुत तिवरता से जो है तीसरे नंबर की तरफ जा रही है ये जो 2024 का बजट है ये सब वर्गों को जो है वो शक्ति परदान करने वाला बज जो है वो हमारी अर्थ व्यवस्था को भी तिवरता मिलेगी महूदे जी और जो हमारा 2027 का जो संकलप है कि कि विकषित भारत का जो संकलप है हम प्रथम एकॉनमी बgency बनेंगे वो भी इस बजट से हम पुरी उमीद है one उस संकलप के जो है वो करीब जाएंगे महोदे जी पिछले साल हमारे हिमाचल परदेश में एक बहुत बड़ा प्रकृतिक संकट आया एक बहुत बड़ी बाड आई जिससे ना जाने कितने जन धन पशु जमीन की हमारे लोगों को जो है वो हानी हो गई लेकिन दुख की बात यह है कि अभी भी हमारा हिमाचल परदेश जो है उस तरास्ति के परभाव से उसके परभाव से उसकी हानी से बाहर नहीं आ पा रहा है और उसका जो मूल कारण है वो है वहां की जो कॉंग्रेस की सरकार है उनका जो लापरवाही है और उनकी जो भष्टाचार नीतियां है आज भी हमारे लोग जो है उस बाड के परभार से जो पीडित है मैं आदर्निया और मानिया हमारी जो वित मंत्री है शिर्मती सिता रमन जी का मैं अभार व्यक्त करती हूँ के उन्होंने हमारी हिमाचल की जनता के लिए जो है एक स्पेशल रिलीफ फंड की जो गोशना की है हम सब हिमाचल वासियों की तरफ से हम आपका अभिनंदन करते हैं और हम आपका अभार प्यक्त करते हैं महोदे जी मुझे ये जानके और आपको बताकर इस बात की खुशी भी होती है और खेद भी होता है कि जितना काम पिछले 10 वर्षों में हमारी भातिय जनता पार्टी ने हिमाचल परदेश में किया है वो उतना काम हमारे आजादी के ब मेडिन स्पीच आप सब हमाचल जाते रहे होंगे और आप सब ने देखा होगा कि वहाँ पर जो है आजादी के साथ साल तक सिर्फ कुछ रोड बने थे और वो भी हमारे माननिया जो पुर परदान मंतरी अडल भी हारी जी रहे है उन्होंने अपने कारेकाल में जो है वो ग एप दानमंतरी नरेंदर मोडी जी की सलकार ने हमारे क्षेत्र को जो है एम्ट्रीपल आइटी आई-े-म जैसार वेष्विक स्तर के जो है वो संस्थान दिये है और वंदे भारत जैसी ट्रेन को हमारे हमाचल में पहुंचाया है घमारे हिमाचल जैसे छोड़े से राच्यो वो साड़े 3,000 क्रोड की लागत का मनालिक किर्थपुर जो है वो हाइवे दिया हुआ है जिसमें माने मोदे जी पांच से जादा टनल है और 37 से जादा उसमें ब्रिजीज है ऐसे वेश्वीक स्तर की जो है हमें इंफरास्ट्रक्चर वहां पे मिली है और साथ ही पुरे देश के लिए जो एक बहुती अदभूत इंफरास्ट्रक्चर माबल है जैसे कि हमारी अटल टनल 9 किलो मिटर की जो वो अटल टनल है विश्व की सबसे लंबी टनल है और वो एक सिंगल टूब हाइवे जो है वो पुरे विश्व के लिए जो है एक बहुत बड़ा उधारन है और उसके साथ ही 11,000 क्रोड के हाइडल प्रोजेक्स हमारे हिमाचल परदेश को दिये हैं अगर मैं ये सूची यहाँ पे रखूँ तो शायद आप लोगों का बहुत वक्त जो है इसमें लग जाए लेकिन लाखो लाभारती जो है वो चाहे मुफतराशन हो चाहे पी-म की जो है वो मकान हो या आयुशमान हो हमारा हिमाचल परदेश एक ऐसे राजे है जो पूरी तरह से शौच फ्री है और वहाँ घर-घर में जो है वो गैस चुले का कनेक्शन लगा है एक भी माता एक भी बेहन गैस चुले के कनेक्शन के बिना नहीं है और मेरा ये जो सौभाग्य है अठारमी लोग सभा में महोदे जी मेरा ये सौभाग्य है कि जब मैं यहाँ पे आई थी तब महिला आरक्षन बिल जो राजनिती में महिलाओं को जो है 33% आरक्षन देता है वो बिल भी पारित हुआ था तो मेरे लिए बड़ी ही ये सौभाग्य शाली जो है आठारमी जो सभा है और मैं यह कहना चाहूंगी कि यह जो बिल है या वश्य ही इंप्लोइमेंट हो या चाहे स्टार्ट अप इनोवेशन हो चाहे हमारे गरीब और मिडल क्लास को टेक्स रिलेक्सेशन हो या हमारे जो अनदाता किसान हो उन पे फोकस हो यह मैं इसे होलसम बजट कहती और मेरी एक प्रातना रहेगी हमारे सरकार से कि हमारे मंडिक शेतर में अगर एक इंटरनेशनल एरपोर्ट हो तो अवश ही हमारी जनता का टूरिजम की दिश्टी से बहुत कल्यान होगा वो हमें जरूर इस विश्य में सोचे और मुझे लगता है यह जो बजट है हम करते हैं और धन्यवाद